नागरिक को लेकर बहुत सारे सवाल आए, कई लोगों ने मौझूदा पॉलिटिकल सिस्टम के अलग-अलग पहलूँ से नाकुशी जताई और पूछा कि ये जो भरश्टाचार है, भाई भतीजावाद है, धनबल, बाहुबल, करप्शन, हम एक वोटर के तौर पर, एक ठीके हैं, क्योंकि मैं जैसी आप से कहूँगा कि राजनीती बहुत जरूरी काम है, जो हम सब को करना चाहिए, तो आप मुझ से कहेंगे, तो आप क्यों नहीं जा रहे हैं, तो मैं स्वष्ट कर दू कि, अपने स्वधर्म को पहचान लीजिए, अपने मूल स्वभाव को प अच्छा लगता है, आप बहुत इंट्रोवर्ट टाइप के व्यक्ति नहीं है, तो मैं कहूंगा कि इस देश को, किसी भी देश को, सबसे ज़्यादा जरूरत है अच्छे नेताओं की, बाकि सब सेकंडरी बाते हैं, विज्ञान भी सद जाएगा, शिक्षा भी सद नेता साजने बहुत जरूरी हैं, तो यदि आप में नेता बनने के संभावना है, थोड़ा रिस्क लीजिए, नेता बनिये, और देश की संसद में अगर पांच, छे सो या आठ सो दोनों सदन मिलाके काईदे के लोग बैठे होंगे, तो उससे बहतर सिती हो नहीं सकती, लेकिन, लेकिन यदि आपका सभाव ऐसा नहीं है, जो जैसे मैं अपनी बारे में सोचता हूं कि मेरा सभाव उस तरह का नहीं है, मैं अगर पॉलिटेक्स में जाऊंगा तो शायद बहुत सहज नहीं रह पाऊंगा, और मैं, तो मेरे जैसे व्यक्तियों के लिए क्या है, य किसी पार्टी से ना समवात सबसे होता है, लेकिन मैं किसी पार्टी का मेंबर भी नहीं हूं, ना मन से हूं, ना कागजों पर हूं, तो मेरी जिम्मेदारी ये बनती है, कि किसी भी मुद्दे पर हर पार्टी को भूल कर अपने सुनने वालों को ये बताऊं कि क्या सही है, क इसमें थोड़ी भूमी का मेरी भी है तो मैं तो इतने में संतुष्ट हूँ इतना काफी है मेरे लिए जी ओन देट नोट क्या विकास दिविकीरती को कभी किसी पॉलिटिकल पार्टी से जॉइन करने का या चुनाव लड़ने का या किसी भी तरह से अपनी सेवाएं देने का ओफर आया है मैं अब सीधा ऐसा ओफर तो नहीं कि ये ओफर आया जाई ये ऐसा नहीं लेकिन हाँ दो तिन बड़ी पार्टियों से समबाद उन्होंने किया लेकिन जैसे ही मुझे समझ में आता है कि वो इसलिए समबाद कर रहे हैं तो मैं पीछे अट जाता हूँ जहां तक बात मिलने की होती है कि एक बड़े नेता हैं मिलना चाहते हैं तो मिलने में मुझे कोई हर्ज ने लगता है सबसे मिलना अच्छा लगता है पिछले छे महीने में ऐसा दो तिन बार हुआ कि किसी पार्टी के अध्यक्ष मिलना चाह रहे हैं तो जनरली मैं अब तक मिला नहीं हूँ, मैं दूर से ही ये कहे के कि मैं उस राज से बजाने के मूड में हूँ नहीं तो फिर मुलाकात का फाइदा है नहीं, तो फिलहाल ओफर्स हैं पर मैं बचता हूँ इस यह से चल्वान जो और लेड़ी संस्द में हैं या संसद में पहुंचने की दावेदारी रखते हैं मैं उन पर आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूंगा शुरुवात करूंगा प्रधान नरेंद्र मोधी से नरेंद्र मोधी मैं मैं पहली स्पष्ट कर चुक हूँ कि मेरा किसी पार्टी से अफिलेशन ना है ना होने के संभावन निकर भाविश्य में है मैं अपने मन की बात कहता हूं देश के प्रधानमंति के रूप में मुझे नरेंदर मोधी इस समय best choice लगते हैं, दिल्ली मैं ये आधा sentence था है, मैं पूरा कर देता हूँ, और दिल्ली के मुख्यमंति के रूप में अर्विन केज़िवल best choice लगते हैं, मुझे इन दोनों में कोई समस्या नही है, मैं चाहता ह कि इस समय के हालात में मुझे अभी कोई ऐसा नेता नजर नहीं आ रहा जो मोधी जी से बहतर पीम बन पाए ना ऐसा नेता जो अरविन केजडीवल से बहतर सीम बन पाए तो मैं चाहता हूं कि केजडीवल दिल्ली के सीम रहें मोधी जी देश के पीम रहें और अब ये तैय हो अपने बेस्स संस्क्रण लगतार बन रहे हैं पहले के तुलना में वो बहुत बहतर हुए हैं और बहतर हो रहे हैं दोहजार चौबिस में तो मुझे संभावना नजर नहीं आ रही लेकिन उनत्यस में हो सकता है कि वो एक बड़े दावेदार हो और अगर होंगे तो अच्छा है हम क्यों मानके चलें कि एक ही पार्टी हमेशा देश चलाएगी अलग-अलग नेता अच्छे नेता आएं पॉलिटिक्स में देश को संभाल ले इसमें क्या बुरी बात है संभालना चाहिए जे एक इल्जाम भी लगता है विकास दिविकीरती जी इल्जाम हां मैं आ रहा हूँ आ रहा हूँ ठीक है भाई आप जंता पूछ रहे हैं आप उत्तर प्रदेश के मुक्रमंत्री योगी आधितिनाथ पर अपनी प्रतिक्रिया बता दीजे जब जब योगी जी को सीम बना हाँ मैं बहुत खुल के अपनी बात कहना पसंद करूँगा मैं दिल से चाहता था कि योगी जी सीम ना बने क्योंकि मेरे मन में उनकी छवी थी कि वो एक मठ वाले आदमी है और धर्म का आदमी सीधा राजनीती चलाएगा तो उतना अच्छा नहीं होगा लेकिन पिछले प मुझे को या पत्ति नहीं है अब उत्तर प्रदेश तक पहुँच गया है तो बिहार का रुक कर लेते हैं बिहार के दो बड़े और चर्चित नेता मैं उन दोनों पर आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहूंगा पहले लालू प्रसाद या दो इन्होंने इन्होंने मेरे सुपारी लिए मुझे लगता है और आज है मुझे मरवा के मानेगी है मेरा पिछले कुछ साल में नितीश कुमार वहां मुख्य मंत्री है और मैं जनरली ये मानता रहाँ कि वो काफी अच्छे मुख्य मंत्री है नए लोगों में तेजस्वी अदव से मुझे काफी उम्मीद है और मुझे लगता है कि वो जो जो लालू जी के समय की बाते थी कि जंगल राज होगा वो सब होगा इस बार जब ये पार्टी सरकार में आई तो मुझे चिंता थी लेकिन मैंने देखा कि पिछले कुछ महीनों के शासन में उन्होंने बहुत ताकत लगाई है कि वो छवी फिर से ना बन जाए और अगर तेजस्वी यादव उन गलतियों से म लोख्य मंत्री बनने के रास्ते पर हैं तो मेरा ख्याल है कि बिहार के भविश्य के लिए वो एक अच्छे नेता साबित होंगे जी मैं ये आखिरी प्रश्न है इस सत्रगा कई लोग ये इल्जाम लगाते हैं कि UPSC की तैयारी कराने वाले और जो UPSC में सेलेक्ट हो गए हैं दोनों लोग एक सेमी गौट से हो गए हैं डेमी गौट से हो गए हैं बहुत ज़ादा ग्लोरिफाई कर दिया गया है ऐसा लग रहा है कि अगर आपने I.S. नहीं निकाला तो कुछ नहीं किया और I.S. निकाल लिया तो आप सब कुछ हो गए हैं जो सिविल सर्वेंट सेलेक्ट होते हैं उनकी रील्स वाइरल होती हैं प्रशासनिक कारियों से इतर वाइरल होती हैं ब्यूरोक्रेसी में इसको लेके बहुत नाखुशी जताई जाती है कि आप इन स मतलब इस पे दो बाते हैं कि जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी रील्स टीचर्स जो हैं उनकी रील्स क्यों बनती हैं कोविड के दौर में जब हमने यूट्यूब पे कुछ आना शुरू किया तो मुझे उम्मीद नहीं थी कि ऐसा होगा क्योंकि एक सामान्य समझ यह है कि ह इंदी समाज में पढ़ने की इच्छा है ही नहीं जब मैंने अपने वीडियो यूट्यूब पे डाले लंबे वीडियो तीन घंटे चार घंटे पाँछ घंटे का वीडियो भी छे गंटे का वीडियो भी डाला तो मुझे यूट्यूब के धुरंदरों ने कहा कि 27 मिनिट से उपर वीडियो डालेंगे तो पिट जाएंगे मैंने बहुत कोशिश की छोटा को और मुझे छोटा होता ही नहीं वीडियो मैं विस्तार में ही बात करना पसंद करता हूँ कि लेकर मैंने देखा कि जो वीडियो 3 घंटे 4 घंटे के वह भी 2 करोड, 3 करोड, 30,30 करोड लोगों ने देखा तो मैं एक बात तो आप से कहना चाहता हूं कि पृष्रे 3 साल में मेरी धारना यह बन गई है कि हिंदी का समाज भी ग्यान का, समझ का, पढ़ाई का उतना ही भूखा है जितना कोई भी सब्हे समाज होता है और यदी और यदी मेरे जैसे कुछ लोग जिनमें मैं भी सायोक से शामिल हो गया हूँ इसमें कुछ भूमिका नहीं भा रहे हैं तो ये स्वागत की बात है, नमबर वाग कोविड ने क्या किया कि जो वीडियोस पॉपलर होते हैं उनके क्लिप निकाल निकाल के क्वाई चैनल्स ने क्लिप जालने शुरू की मुझे मेरे टीम ने बताया कि करीब 40-50,000 चैनल्स हैं जो हमारे क्लिप्स काटके चलाते हैं और पैसा कमाते हैं हमने शुरू में एक्शन लिया एक दो बार फिर जब उन्होंने निवेदन किया कि सर आपको पैसा कमा रहे हैं तो हमें भी लगा कि हमें क्या दिक्कत है और यदि कुछ लोग कमा रहे हैं अगर इससे रोजगार बढ़ रहा तो हमें क्या परशाणी है अब उनका रोजगार बढ़ा और लोगों नी पहचाना शुरू कर दिया मुझे कोविट के समę confess faccia क där京 सा वाकिया है एक रिमोट गाओं के अंदर पेट्रोल पम छोटा सा वहां कार रोकी कि चलो पेट्रोल भरवा रहे थे डीजल भरवा रहे थे वहां में उत्रा वाश्रूम गया और वाश्रूम में साथ में खड़ा वागति कह रहा है आप विकासर हैं तो फिर हम कहते हैं राइट टू प्राइवेसी अब सोची यहालत क्या होई होगी उस सब्मेन का भाई तुम कौन हो तो मुझे लगा यह कैसे जानता है मुझे तो उसने बताए कि मैंने यूट्यूब के आपको कई बार देखा है उस दिन मुझे यूट्यूब की ताकत का एह असास हुआ लेकिन एक साल पहले तक केवल यूट्यूब में यूपी ऐसी एस्पिरेंट्स ही जनरली मुझे जानते थे और यह जो मुझे कह रहे हैं कि आरोप लगता है उस आरोप की अस्री भागिदार यही हैं यह पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने मुझे उस सुरंग से ब मेरी जिन्दगी का पहला इंटर्वियू था उसके बाद तो फिर अब जानते हैं जब लोगों ने देखा तो पहचानना शुरू किया यह बात सही है और मुझे लगता है कि अगर टीचर्स को लोग सम्मान देने लग गए हैं इस चक्र में तो इसे बुरा क्या है के चले कि तेज बोल को जोर से बैट मारने वाला ही नायक है एक बोल को लात मार के गोल करने वाला ही नायक है और एक रोल को एक्टिंग करके जी लेने वाला ही नायक है समाज का समाज के नायक सैनिक क्यो नहीं है समाज के नायक अध्यापक क्यो नहीं है समाज के नायक वो क आपके घरों के सफाई करने के लिए सीवर के अंदर उतरते हैं तो हमें किसी भी किसी भी देश का स्तर इस बात से तय होता है कि वो समाज किसको नायक मानता है मैं टीचरों में इसलिए नहीं कह रहा हूं किसी भी समाज में अगर टीचर सा समान बढ़ता है तो समाज के लिए साइदी की बात है इस पर बुरी बात क्या है अच्छा है